हाँ जी तो हम futures continue करते हैं ये एक बड़ा chapter है इसका weightage भी बहुत ज़ादा है ठीक है और ये एक ऐसा chapter है जो आपको समझना भी चाहिए मतलब derivative का ग्यान future समझे भीना तो पूरी तरीके से अधूरा रहेगा ठीक है तो हमने ये देखा था कुछ important terminologies हम discuss कर रहे थे मैं आपको futures बिल्कुल वैसे ही पढ़ा रहा हूँ पूरा वही पढ़ा रहा हूँ जो NISM 8 के curriculum में है ठीक है सिर्फ पढ़ाने के style मेरा है बाकी structure और जो भी coverage chronology है वो सब आपकी study material के हिजाब से है तो आपको बिल्कुल भी tension नहीं लेना exam point of use है ठीक है तो हमने देखा कि open interest और volume हम options वाले chapter में cover करेंगे कि वहाँ data point जादा होते हैं मुझे आपको समझाने में जादा आसानी होगी कुछ positions के बारे में derivatives में बताया गया है ठीक है तीन terminologies यहाँ पर introduce होती है एक होता है long position एक होता है short position और एक होता है open position long position का मतलब बता है क्या होता है long position का मतलब यह है आपने buy कर रखा है simple सा logic है मैंने reliance का september august का future buy करा समझना तो I am long in reliance august future similarly short position का क्या मतलब है आपने sell कर रखा है ठीक है बिलकुल simple सा logic है आपने sell कर रखा है ठीक है और open position का क्या मतलब है buy oblique sell कर रखा है यहां तो buy position है यहां sell position है plus अभी तक settle नहीं हुआ है ठीक है open position मतलब मैंने buy करा है और buy करने के बाद मैंने उस position को अभी तक sell off नहीं करा है the position is still open from my side that is open position अब यहां पर है आपको एक और terminology से रूबरू होना है वो है naked position naked position का क्या मतलब होता है पता है naked position का यह मतलब है that you have only buy or sell a future contract आपने सिर्फ और सिर्फ एक future contract को यहां तो buy करा हुआ है यहां sell करा हुआ है तो sir इसको naked क्यों बोल रहे हो आप इसको naked बता हूँ क्या आप क्यों बोल रहे है why it is called as a naked position अगर आप सिर्फ future contract को यहां तो buy करते हो यहां sell करते हो तो आपका जो profit है वो profit आपका हो सकता है unlimited और आपके जो losses हैं वो losses भी हो सकते हैं आपके unlimited मतलब क्या है कि आप market में पूरी तरीके से exposed खड़े हो पूरी तरीके से naked खड़े हो आप समझ नहीं पा रहे हो अभी अगर मान लो मैं daver का future लेता हूँ आज daver के future की कीमत 944 rupees है आपने इसको buy करा तो आप 1200 share buy करोगे boss एक साथ कल अगर मान लो daver का future 100 rupees कम में खुलता है तो आपको सीदे सीदे साड़े मतलब 2,25,000 rupees का नुकसान है अगर किसी कारण से मान लो ऐसा हो जाए bourbon family accident कुछ भी इस तरह के कोई चीज हो जाए और ये 200 rupees नीचे खुल जाए तो आपको सीदे सीदे 2,500 rupees का नुकसान है एक दिन में why because you have open positions which are naked you have open positions जो naked है तो sir इससे बचने के लिए क्या करना पड़ेगा मेरे को ये जो unlimited profit और unlimited loss है तो मैं समझ रहा हूं कि position naked है तो इससे बचने के लिए जो करना पड़ेगा अभी सिर्फ term समझ लो उसके उपर पूरा का पूरा चार्टर दिया होगा इन लोगों ने तो हमें करनी पड़ेगी hedging hedging में क्या होता है hedging में है आपका objective है रहता है कि अगर आप future buy या sell कर रहे हो तो उसके साथ आप एक position और लो या तो future में लो या फिर option में लो लेकिन एक position और लो with an objective कि आपका जो profit हो राधर गलत बोल दूँगा मैं with an objective कि जो आपका loss है वो loss limited हो जाना चीए यहाँ पर hedging का objective profit कमाना नहीं होता है the objective of hedging should be कि जो मेरा loss है वो loss एकदम कम हो जाए limited हो जाए मुझे पता हो यह जो unlimited वाला टाग है यह हड़ जाए क्योंकि अगर आप naked position लेके खड़े वो futures की it is a weapon of mass destruction आपको समझ नहीं आ रहा है अभी मैंने future stocks को एक दिन में 25-25% नीचे गिरते वह देखा सब उड़ जाता है bro कित्ते order लेके जाएगा सोच तो कित्ता पैसा लगा देगा अगले दिन खुले ही 7% 8% नीचे यह मान ले तो शॉट करके गए अभी अभी हुआ था recently Infosys एक दिन में TCS एक दिन में 7% अपुले ही 5% उपड़ आप बेच के गए हो TCS को इस उमीद में की नीचे गिर जाएगा और TCS एकदम टन के उपड़ खड़ा हो गया अब आप क्या करोगे डोंट है इसलिए हम लोग hedging करते हैं hedging में क्या होता है कि मैं कुछ ऐसा कर देत हूँ कि loss settle हो जाता है का क्या मतलब है तो उसके लिए है ना आपके syllabus में futures का payoff दे रखा है याना मैं थोड़ा सा jump ले रहा हूँ हम ये 2-3 चीज़े अभी के लिए छोड़ रहे हैं मैं यहां से सीधे 2 slide jump लेके future के payoff chart पे आ रहा हूँ कि future का payoff chart क्या होता है रों कैसे दिखता ह तो मैं आपको सीधे अभी system पे लेके आता हूँ and हम लोग practically open करके देखते हैं unfortunately जब मैं भी record कर रहा हूँ तो market close हो चुक है but again we don't need the live market for this आप OPSTRA search करेंगे google पे तो यह option analytics करके आपके सामने open होगा सब कुछ free है कोई plan plan नहीं लेना है यहां पर आपको सिर्फ करना इतना है कि आपको है इधर मेरे photo के पीछे जहां मैं बैठके बात कर रहा हूं मेरे बिल्कुल पीछे इस तरफ जहां मेरा cursor घुशा है वहां login और sign up है आप वो login और sign up कर लेना एक बार आपका login हो गया यह logged in हो चुका है ठीक है तो आपको क्या करना है आपको है बिल्डर में जाना ह यह बिल्डर में जाना है आप बिल्डर गेम में गए अब थोड़ा सा ध्यान देना जरा मैं यहां लेता हूं डाबर क्योंकि डाबर की अपन बात कर रहे थे तो यहां पर कुछ चीजें आपको पहले दिखेंगी पहले वो समझ लेते हैं क्योंकि हमारा main उद्देश है कि ह हमें payoff chart समझना है तो उसके पहले कुछ एक चीजें हैं वो पहले clear कर लेता है अभी अगर आप देखोगे तो यहां पर यह बता रहे है कि डाबर का अगर आप share cash में लेते हो तो 640.9 is the spot price डाबर का जो recent expiry का जो future है अगर वो लेते हो तो 644 है इन दोनों के बीच का difference क्यों ह है न इसका और detailed discussion आएगा आगे lot size 1250 है मैंने आपको पहले ही बोला है कि एक रुपे का अगर movement होता है तो आपको 1250 रुपीज का plus minus हो जाएगा implied volatility जो IV है न वो IV है 23.31 23.31 का क्या मतलब है कि यह stock अगले एक साल में यहां तो 23% उपर जा सकता है यह 23% नीच आ सकता है इसमें इतनी अभी volatility चल रही है ठीक है IV percentile का क्या मतलब है कि जो highest volatility रही है वहां से अभी current volatility is at 60th percentile यह share और volatile रहा है ठीक है जब बहुत जादा इसमें buy sell होता है अब अपन क्या करेंगे futures लेंगे डाबर का 29th August 2024 की expiry का future लेंगे अपने को तो यहां पर देख लेते हैं अपन last Thursday होन last Thursday ठीक है I don't know कुछ dots मुझे यहां दिख रहे हैं आपको भी दिख रहे हैं क्या I'm not sure about it but anyways तो मैं क्या करता हूं इसको buy कर लेता हूं अब जैसे अपने इसको buy करा तो यहां पर है एक payoff chart open हो गया है यह वाला देखो आप यहां दिख रहा है वो payoff chart है अपन सब समझेंगे दी आपना सीख लेते हैं ठीक है payoff chart के अंदर अभी क्या बोल रहा है कि यह जो green color की dotted line आपको दिख रही उपर से नीचे उतरती हुए जो center है बिलकुल chart का अगर मैं वहां center में जाता हूं तो मिरेको 640 जो है अभी वो spot price दिख रहा है यह रहा spot price 641 exactly 640.9 के उपर वो chart बना यह यह payoff graph का मतलब यह है अगर आप ध्यान से देखोगे तो इसका जो x-axis है यह जो x-axis है यह वाला x-axis x-axis होता है यहाँ पर है डाबर के probable prices लिखे हुए है कि डाबर कितना बढ़ सकता है और कितना कम हो सकता है यह और जादा बढ़े छोटे भी हो सकते है तो x-axis पे price लिख लिखा हुआ है अब इस payoff chart को पड़ा कैसे जाता है वो समझना अभी इस समय जो center point है क्योंकि मैंने position लिया मैंने कितने रुपे पे position लिया 644.7 रुपीज पे ठीक है अगर market 640.9 यह जो 640.9 जो spot का price है अगर 29th of August के दिन जो की expiry है stock का price 649.9 रुपीज रहे जाता है तो मुझे कितने रुपे का loss होगा यह देखिए दिख रहा है आपको वो black color में और वो orange color और blue color के box में बना हुआ my P&L would be 5875 negative अगर समझना इदर अगर price 644 रहे जाता है 644 रहे जाता है तो भी 875 का loss होगा कारण के मैंने 644.7 पे लिया है तो 70 पैसे का फिर भी loss होगा यह मेरा pay off chart है सर अगर मान लीजिया आपने 644 पे लिया है और price 700 हो जाता है तो तो एक बार जाके देख लो 700 के price पर देखोई नीचे price दिख रहे है चल रहा है price 700 पे आईए आप इदर this is 700 अगर यहां से price 31st अगस्त के दिन यहां उसके पहले भी क्योंकि future है समझ ना option में pay off chart में यह line नहीं बोल सकता मैं there is a reason behind it मैं समझाऊंगा आपको अगर stock का price बढ़के 700 हो जाता है तो मेरा जो profit होगा वो 69,000 हो जाएगा अगर stock का price जो मैंने 644 में लिया यह बढ़के 600 हो जाता है कम होके 600 हो जाता है तो मेरा 55,875 का नुखसान हो जाएगा यह pay off chart होता है मोटा माटा आपको यह समझना है कि x axis पे price होता है y axis पे profit and loss होता है और बीच में आपको दिखाया जाता है कि आपका कितना profit है और कितना loss है मैं आपसे direct बात कर रहा हूँ बिलीव में मतलब मैं आपको यह pay off chart अगर यहाँ पर slide में हाथ से बना के बताता तो कोई मजे वाली बात थोड़ना थी वो तो वही बात हो जाती जो आप पढ़ते हो academics में मैं आपको practically बताए कि अपने इसको use करेंगे abstract को अपना जो third chapter है मतलब जो अपना fifth chapter है it is full with strategies only options and future strategies तो आप तो इसकी tension नहीं मतलो ठीक है अब थोड़ा से यहाँ देखते है अभी अगर आप देखोगे इस समय ततकाल रूप में मेरा जो profit है वो negative चल रहा है कि मेरे को इस समय कुछ 7000 रुपे का नुकसान हो रहा है probability of profit एक statistical calculation है जो market implied value के हिसाब से करता है यह मुझे बता रह है कि भाई अभी तेरी 46% probability है कि तू profit में close होगा 31st August तक जरूरी नहीं है सिर्फ 46% probability है उल्टा भी देखो 54% probability है कि loss में convert होगा मेरा maximum profit कितना है मेरा maximum profit जो है वो undefined है कितना भी हो सकता है अगर यह 1000 रुपे चला गया तो हो सकता है अगर यह 0 हो गया तो हो सकता है ठीक है त तो यह जब maximum profit undefined maximum loss undefined तो position क्या यह naked position कहला ही जाती है क्या absolutely this is a naked position ठीक है maximum risk to reward ratio तो not applicable ही आएगा क्यों maximum risk to reward ratio कैसे निकलेगा आपका अगर आप maximum loss को maximum profit से divide करोगे तो जो आएगा that is your maximum risk to reward ratio मतला मेरा maximum loss would be 2000 say for example and my maximum profit would be 6000 say for example to 2000 divided by 6000 1 by 3 my risk to reward ratio would be 1 by 3 break even का क्या मतलब है break even का मतलब है कि किस spot के मतलब यह stock का जो यह price है यह क्या price पे आ जाए कि तेरा no profit no loss हो जाए that is break even 645 अभी चूकी position market close हो चुका है तो कोई भी यह penal नहीं बता पाएगा आपको हमने तो एक fictitious trade लिया ना this is a strategy builder to check whether कि अगर मैं इसी strategy market में execute करता हूँ और profit loss होता है तो मिरे को कितना profit loss होगा यह कि strategy builder है यह original market से link नहीं है और यह approximation बताता है कि भाया एक lot अगर आपको लेना है डाबर का future में buy करना है तो आपके पास एक लाग चालिस हजार तीन सो दो रूपय होना चाहिए सर यह तो मेरे को पूरा pay off chart समझ में आ गया आप मेरे को अब यह बताओ कि जो हमने देखा था कि naked position है ठीक है तो naked का आपने उल्टा बता है था hedge position जिसमें loss को minimize करा जाता है loss को limit करा जाता है उसका वो क्या है देखो अभी एक minute में loss limit कर देते हैं हम क्या करेंगे पता है मुझे पता है भी आपको समझ में नहीं आएगा आप सिर्फ जादू देख अभी अगर मैं सिर्फ एक future का contract लेने जाता हूं market में तो मेरको 1,40,000 रुपे देना है मेरा profit unlimited है मेरा loss unlimited है एक naked position है मैं इसको hedge करता हूं कैसे hedge करता हूं option option buy करता हूं मैं put option buy करता हूं और put option कौन सा buy करता हूं put option में मान लीजिए 650 का buy करता हूं ठीक है let's buy 650 का put option और मैं add कर देता हूं position तो अब मेरे पास इना दो positions है number one एक तो मेरे पास future मैंने buy किया हुआ है और दूसरा मैंने put buy किया हुआ है 19 रुपीज का ठीक है अब अगर आप देखते हो तो यहाँ पर आपको कुछ जादू होता हुआ दिख रहा है क्या जादू होता हुआ दिख रहा है पत क्योंकि आपका loss जो था वो undefined था अब चूकि आपने यह जो hedging करी है इससे आपने क्या आपके loss को maximum loss को cap कर दिया है क्या मेरा यह बुलने का मतलब है भाई hedging में होता यह है कि जब profit होगा तो profit बड़ा होना चाहिए देखो profit is undefined profit कितना भी हो सकता है ठीक है लेकिन जब loss हो तो भले ही मेरा stock कितना भी नीचे गिर जाए उससे कोई फरक ही नहीं पड़ता ठीक है कितना भी नीचे गिर जाए मेरा stock उससे कोई फरक नहीं पड़ता मेरे को 18,125 रुपे से एक नया पैसा कमनी दूँगा मैं simple सा बात है मेरा loss मैंने cap कर दिया है ठीक है अब इसको क्या बोलते हैं ये कैसे होता है क्या होता है that is a matter of separate discussion और अपन करेंगे भी मैं मना नहीं कर रहा है not running away बट क्या आपको समझ माया कि hedging एक naked position क्या होती है और एक hedged position क्या होती है that was my idea to me क्यों understand हाँ जी तो अब अगला देखिए अब मेरे को पता नहीं है actually कि NISM ने calendar spread क्यों डाला है यहाँ पर मतलब यहाँ पर सिर्फ क्योंकि calendar spread के एक strategy है आप एक से जादा future ले रहे हो naked position से आप बाहर आ रहे हो एक strategy मैं बता दूँगा आपको कोई बहुत बड़ी बात नहीं है it's very easy thing ठीक है लेकिन यहाँ पर क्यों डाला मेरे को समझ नहीं है अपन चलते हैं आगे औ मैं डाबर का august का जो future है august का future मैं buy कर लूँगा और मैं डाबर का साथ में September का future sell कर दूँगा I will sell September का future ठीक है हम एक काम करते हैं हम फिर से screen पे जाते हैं और समझते हैं देखो इदर ध्यान से क्या करेंगे सर औप्स्ट्रा पे आए मानल अपन तो zero से start कर रहे हैं औप्स्ट्रा पे आए builder पे गए यहाँ पर मैंने लिया डाबर मैंने डाबर लिया डाबर का एक future है August का future है क्या मैंने यही बोला था आपको कि August का future मैंने buy किया और फिर मैंने drop down menu से इसको September पे click किया और फिर मैंने क्या करा September का future sell करके add position कर दिया ठीक है जब मैंने ये करा तो आप यहाँ पर देखोगे कि मेरा maximum loss क्या हो गया zero loss हो गया आप देख रहे हो मेरी बात समझ रहे हो आप मेरी बात और मेरा profit क्या हो गया मेरा profit हो गया 5875 यह fixed profit सर आप यह बोल रहे हो यह no loss strategy है क्या इसमें क्या loss होता ही नहीं क्या नहीं होगा loss no loss strategy नहीं सर theoretically तो नहीं बोल रहे हो कि loss नहीं होगा नहीं practically भी loss नहीं होगा लेकिन मेरे को एक बात बता आज 29th of July है समझना logical सुचना आज 29th of July है ठीक है और हमने यहाँ पर September का future रखा हुआ है तो इसका मतलब तेरको कब तक hold करना पड़ेगा September की expiry तक दो महिने भाई अभी दो महिने में तेरा margin requirement कित्ती लगे कि 280,000 रुपीज अटक जाएंगे दो महिने तक और पैसा कित्ता मिलेगा सिर्फ 5,700 रुपीज दो परसेंट रिटर्न मतलब 1 परसेंट पर मंथ रिटर्न calendar spread इन्होंने क्यों आपको लेके आया है मेरे को समझ नहीं आया बट calendar spread is not very popular because इसमें क्या होता है इसमें returns बहुत कम आते हैं definitely risk भी देख रहे हो आप एकदम minimal risk है there is absolutely zero risk but returns भी फिर limited रहेंगे ये बात आपको ध्यान रखनी है ठीक है ये calendar spread है it was part of your NISM curriculum तो मैंने आपको बताया calendar spread में एक बात ध्यान रखना कि आप क्या करते हो आप एक expiry का contract को buy करते हो और उसी asset की दूसरी expiry के contract को आप sell कर देते हो तो हमने क्या करा डाबर की एक expiry जो august की expiry है उसका contract मैंने buy कर लिया और डाबर की ही September की expiry का contract मैंने sell कर दिया तो ये बन गया मेरा calendar का spread जिसमें मेरे loss हो गए zero मेरा profit sure shot हो गई होगा अगर कोई बच्चा बहुत बुद्धिमान है ठीके तो वो देखके समझ गया है कि profit कैसे होगा बताया profit क्या हो रहा है profit is nothing but the exact difference between 649.4 and 644.7 multiplied by 1250 क्योंकि 1250 का तो lot size है आप समझ गया आप दोनों की mispricing का एक benefit उठा रहे हो क्योंकि एक point ऐसा आता है expiry का जो दिन होगा उस दिन इन दोनों की price same हो जाएगी समझ रहे हो आप और आप उसी का फायदा उठा रहे हो that's it और कुछ भी नहीं है यह logic है calendar spread के पीछे ठीक है अगर ही आपको समझ में नहीं आया है तो जितना NISM में लिखा है अप उतना भी करके जाओगे तो आपको salute है बाकी third chapter के अंदर जितना है strategies वगेर आपने के strategy को डंग से समझेंगे don't worry ठीक है चलिए हाँ जी तो हम आगे बढ़ते हैं फिर से वोई पूछ लिया यार मतलब पता नहीं कितनी बार एकी चीज रिपीट कर रहे हैं लोग कि what is the difference between forwards and futures ठीक है तो मैं इसमें वापस time waste नहीं करूंगा rather what we have done is कि हमने यह करके रखा है आपके लिए तो इसी में से पढ़ लेते हैं अपन इसको फटाफट that forward contract जो होते हैं वो exchange पर traded नहीं होते futures exchange पर trade होते हैं NACBAC पर forward contract जो होते हैं वो होते हैं कस्टमाइज होते हैं future contract standardized होते हैं अगर आपको डावर का future लेना है तो 1250 shares का future ही मिलेगा 1200 का नहीं मिलेगा ठीक है counterparty risk यहां पर exist करती है uncle हो सकता है पापा को पैसा ना दे पापा अंकल को अंकल से सोयाबी ना ले कुछ भी हो सकता है और यहां पर क्या होता है counterparty risk नहीं होती है क्योंकि मुझसे margin money पहले ही ले लिया जाता है अगर मैं खरीद रहा हूँ डाबर का future तो 1,40,000 का margin money मुझसे लिया गया है जैसे कोई डाबर का future बेचेगा तो उससे भी लगभग 1,40,000, 1,50,000 का margin money लिया गया है तो एक contract के पीछे इस point of time पर exchange के पास 3,500,000 रुपे पढ़ा हुआ है 3,500,000 रुपे पढ़ा हुआ है तो कल को अगर कोई भी party default कर जाती है तो उसके पास इतना adequate पैसा है कि वो एक lot के बराबर का counterparty का जो amount है वो pay off exchange कर दे तो counterparty risk almost zero होती है forward contract जो होती है वो आपस में लगाई हुई शर्त होती है ये बजार में नहीं बेची जा सकती है इसकी liquidity profile बहुत low होती है क्योंकि ये customize होती है हम दोनों के बीच की शर्त लगी है इससे किसी तीसरे को क्या interest है ठीक है लेकिन futures जो होता है वो standardized होता है अगर आज मैंने डाबर पे शर्त लगाई है तो जरूर ही नहीं है कि मिरको expiry तक रुखना है मैं आज ही चाहूं अगर तो मैं डाबर का future sell कर सकता हूं market में जाके क्योंकि market में खरीदार तयार है खरीदार इसले तयार है because of standardization right कि सब लोगों को डाबर का 1250 का share ही चाहिए it is not customized price discovery जैसा आपन ने पहले भी समझा था पिछले session में कि forward contract तो दो लोगों के बीच लगाए वा सटा है तो यहां पर क्या price discovery है तो जो दो लोगों ने मिलके decide कर दिया वही price और उसी की discovery करनी है ठीक है जबकि उल्टा क्या होता है हम लोगों ने excel में calculation भी करके देखा था कि अगर volume जादा है तो मेरी price discovery कितनी better होती जाती है यहना तो अगर बहुत सारे लोगे लाखों लोग मिलके डाबर के futures को buy और sell कर रहे है तो लाखों लोग मिलके जो price decide करेंगे that will be the most fair price क्योंकि हो market decided price है ठीक है फिर quality of information, poor quality, slow distribution मतलब आपको पता नहीं चलेगा अगर दो लोगों के बीच में you know शर्त लगी है तो because it is a very private thing लेकिन अगर वहीं पर ही कहीं बड़ी block deal हुई है कि किसी ने 300 करोल रुपे का Tata consultancy services के stock करीद ली open markets है तो आप साड़े तीन बज़े market बन दोता है साड़े चार बज़े पूरा data दुनिया के सामने आ जाता है ठीक है तो ये एक छोटा सा difference है which is between forwards and futures and मुझे लगा कि आपको यहां से में coverage करा सकता हूँ इसकी ठीक है कि आप अच्छे सा समझो सिर्फ मैं नहीं that theoretical part is futures का pricing थोड़ा सा समझना है इदर futures का pricing का मतलब मेरे को समझ में नहीं आया अगर हम अभी अभी ताजा example recall करें तो डाबर का जो spot price चल रहा है spot price मतलब stock का price cash में करें कि stock में खरीतना हूँ that is 640.9 जितना मेरे को याद है है ना और डाबर का ही august का जो future चल रहा है august का जो future चल रहा है वो 644.7 चल रहा है say for example है ना तो इन दोनों के बीच का जो difference है ठीक है why there is a difference क्यों difference है इन दोनों के बीच में there is a mispricing समझना इदर इन दोनों के बीच में difference क्यों है अब डाबर का जो stock है वो stock अगर मैं आज लेता हूँ say for example आज अगर मैं 1200 की की डाबर का जो future है वो तो 1250 quantity का है तो अगर मैं 1200 कुवंटिटी आज उठाता हूँ तो आप समझो मेरे को मोटा मोटा साड़े साथ आट लाग रुपे लग जाएगा और उसके against में मेरे को उधार लेके आना पड़ेगा पैसा हो किसी से मैं इसको और अच्छे से समझाने की कोशिश करता हूँ आपको हम आज ही समझेंगे कि forward जो future होता है और stock का जो spot price होता है उनके बीच में difference क्यों होता है अब ये जो difference है ये है ना दो इसके justifications है रादर दो model हैं जिनके कारण ये difference निकाला जा सकता है सबसे पहला model आता है आपका cost of carry model और दूसरा model आपका आता है expectations model हम क्या करेंगे हम आज के लिए ये cost of carry model बहुत अच्छे से समझने की पूरी कोशिश करेंगे अगर मैं cost of carry model की बात करूँ तो इसी को बोला जाता है no arbitrage model अलसो है ये बात ध्यान रखना इसी को no arbitrage model भी बोला जाता है जो cost of carry model है वो होता क्या है सर पहले तो वो चीज़ समझाओ देखो यार simple सी बात है अगर मैं एक example आपके सामने लो say for example की gold है और gold का जो spot price है spot price का क्या मतलब है spot price का मतलब है की आप cash जाओ और cash में जाके सोना ले लो वो say for example 62,130 रुपीज पर 10 ग्रैम चल रहे है ठीक है और मैंने क्या करा मेरे को है ना future लेना है ठीक है अब future जो है ध्यान से समझना future जो है say for example future भी 10 ग्राम का अवेलेबल है future है अवेलेबल 10 ग्रैम का तो future का price क्या होना चाहिए future का price क्या होना चाहिए ये मेरे को cost of carry model से निकालना है अब यहाँ पर समझो आप तो मैं क्या करूंगा पता है मैं है ना एक synthetic future बनाने की कोशिश करूंगा synthetic future बनाने की कोशिश करूंगा मतलब देख यार अगर मेरे को future खरीदना है gold का तो मुझे आज कोई पैसा देना है क्या आज कुछ भी पैसा नहीं देना है ठीक है मिरको एक महीने के बाद जब भी expiry होगी तब जो भी price का difference है उसके बीच का cash कल इन दिन settle हो जाएगा correct जो margin थोड़ा बहुत देना है वो आज देना है लेकिन अगर मैं spot price पे gold खरीद लेता हूँ तो मुझे पूरा 62,000 rupees आज ही देना है ठीक है अब हम है न अगर synthetic future बनाते हैं तो synthetic future का मतलब यह है कि हम future को mimic करने की कोशिश करते हैं future को mimic करने की कोशिश कर रहे हो मतलब मतलब हम क्या करते हैं मैं बताता हूँ आपको synthetic future बनाया जाओ synthetic मतलब बनावटी synthetic future कैसे बनाओगे आप आप क्या करोगे आप सबसे पहले what is the price of gold price of spot gold तो 62130 ठीक है तो हम क्या करेंगे हम सबसे पहले करेंगे borrow rupees 62130 for one month add the rate of rupees 1% per month say for example तो मैंने एक महिने के लिए पहले तो 62130 rupees का जुगाड करा ठीक है फिर मैंने क्या करा फिर I have bought the gold buy gold add the rate 62130 देखो ना simple सी बात ही है सब transactions के नहीं होता है होता है ठीक है फिर क्या करोगे आप store gold in a locker for one month say for example इसका जो rent है that is 20 rupees for per 10 gram ठीक है अब ये जब आपने सारा काम कर लिया आपने पैसा same amount बॉरो करा आप बजार में गए आपने spot में gold लिया और आप locker में gold रखके आए ठीक है तो आपने क्या करा आपने एक synthetic future बराबर एक position create कर दी मतलब अब gold के price में अगर एक रूपे का moment होता है तो जो profit and loss आपको future में बन रहा था वो exact profit and loss आपको इस position में भी बनेगा लेकिन यहाँ पर क्या ये करने के दौरान मेरी कुछ additional cost लगी है क्या additional cost तो लगी है किस चीज़ के additional cost लगी है एक पर जो मैंने borrow करा था amount इसका interest लगा है 1% बिलकुल सही है और दूसरा क्या लगा है दूसरा rent लगा है मेरा 1% समझना तो मेरा effective cost क्या हुआ मैं अगर यहां बोलता हूँ effective cost of synthetic gold future उसकी effective cost क्या हुई synthetic gold future की तो सबसे पहले तो भाई spot spot price add करो 62130 ठीक है फिर उसके अंदर आप add करो interest interest cost add करो आप 1% 621.30 तो 621.30 ठीक है फिर आप करो रेंटल लॉकर का जो रेंट है 20 रूपीस टोटल किता आ रहा है 6 यहां से टोटल लेते हैं 1 325 और 17 तीन और 167 और 2.30 62771.30 यह जो cost है आपकी यह जो प्राइज है आपका यह प्राइज किसका प्राइज आया है अपना synthetic future का प्राइज है कि अगर आज फ्यूचर ट्रेड कर रहा होता होगा तो उसको इस प्राइज पे ट्रेड करना चाहिए प्राइज प्राइज यह ध्यान से समझ ना भिडू यह दोनों जो है ना यह दोनों क्या cost of carry है क्या बिल्कुल ध्यान से मैं इसको और simplify कर रहा हूँ गोल्ड इस्पोर्ट 62130 ठीक है cost of carry cost of carry कितना है आपका 641.30 जिसमें interest प्लस लॉकर रेंट है तो ध्यान से समझ ना इधर यहाँ पर मैं अगर आपको बोलू इन दोनों को तो ideal futures का price कितना होना चीए ideal futures का price होना चीए 62771.30 ठीक है अब बिल्कुल ध्यान से समझ ना actual में future का price जो है वो say for example 63,000 होता है तो क्या यहाँ पर आपको एक opportunity बनी हुई दिख रही है हाँ सरीक opportunity बनी हुई दिख रही है इस opportunity को क्या बोला जाता है पता है यह जो mispricing बोलेंगे इस mispricing के कारण क्या हो रहा है इस mispricing के कारण what are we getting we are getting an arbitrage opportunity ध्यान से समझना है यह market में exist नहीं करती है आप ऐसे समझो theoretical concept आप पर कर नहीं पाओगे सिर्फ institutions होते हैं जो arbitrage को in cash कर पाते हैं क्यों बड़ी volume के साथ खेलते हैं खोड़ा सा दिमाग लगाओ है न क्या मैं इस arbitrage क्या मैं यह जो दोनों के बीच का price difference है इससे कुछ मुनाफ़ा कमा सकता हूं क्या कमा सकता हूं कैसे कमोंगा मैं है न देखो जादा क्या है कभी भी arbitrage opportunity का जब फायदा उठाना होता है तो जो जादा price होता है उसको हम base देते हैं और जो कम price होता है उसको अपन खरीद लेते हैं देखने हैं दर दिहान से हम क्या करेंगे पता है सबसे पहले इसका जो नाम देंगे वो नाम देंगे cash and carry arbitrage मेरे को पता है चीजें difficult होती जारी है आपके लिए कोई बात नहीं कोई बात नहीं आसान होता तो finance किसी काम का भी नहीं होता न तो step number one हम क्या करेंगे sell gold future सबसे पहले तो market में जाके gold का future बीचूँगा गोल्ड के future का actual price क्या चल रहा है 63,000 रुपीज मैंने सबसे पहले तो gold का future बेज दिया ध्यान से समझना अब मैं क्या करूँगा second borrow money and buy 10 gram spot में gold 10 gram spot में gold at the rate किस rate पे spot में 62130 ठीक है ध्यान से समझना third hold for one month hold for one month ध्यान से समझना and pay cost of carry कितना है 641 and pay cost of carry 641.30 that is cost of carry भई profit कैसे बनेगा sell करोगे और sell करके buy करोगे तो profit बनेगा ठीक है हमने sell करा तो मेरा total sell price किता हुआ 63,000 ठीक है और यहां पर मेरा अगर मैं ऐसे बोलू तो मेरा effective buy price किता हुआ इन दोनों का add कर दो this plus this added है अपने पास 62771 62771 ठीक है 62771 तो मेरा cash and carry arbitrage का जो profit है वो कितना हुआ वो हुआ अपना 63,000 minus 62771 कर लीजे calculate ठीक है कर लीजे calculate जो भी आ रहा है whatever the amount over here ठीक है यह जो profit मैंने कमाया है यह profit था no risk plus no capital आपको समझ में नहीं आया होगा अभी ना कोई risk लगा मेरा इसमें ना कोई capital लगा मैं कारण बताता हूँ क्यों इधर धियान से समझना आपने क्या करा आपने सबसे पहले आप बजार में गए और आपने क्या करोगे आप उस बड़े वे gold के price में opposite transaction ले लोगे आप जब जो buy करा हुआ सोना है उसको आप बेज दोगे और जो आपका settlement हो रहा है sell का loss हो रहा है वो loss आप चुका दोगे ठीक है क्योंकि future तो cash में ही settle होंगे future में तो आप वापस अपने को मतलब gold की delivery तो लेना नहीं है ठीक है तो हम क्या करेंगे जो gold हमने खरीद है इसको हम market में बेचेंगे जो पैसा आएगा उससे future का gain या loss settle करेंगे ये सब करने के बावजूद भी हमारे पास जो पैसा बचेगा that would be 229 रुपीज पर 10 ग्रैम ये होगा ही होगा आप लोग एक काम करो मुझे पता ही आप के लिए थोड़ा difficult होगा ठीक है मुझे पता it will be very difficult for you हो सकता है करें लोगों को समझ में भी ना आया हो क्योंकि अगर देखना यार इतना आसान होता ना समझना तो कोई भी समझ जाता बट अगे इनको इतना difficult भी नहीं आप थोड़ा सा दिमाग लागा और ये बी अबल तो पड़ो I believe trust me आपको बहुत असानी से चीज समझ में आएगी आज के लिए इतने रखते हैं इस पार्त वर्मा साइनिंग ओफ बाई बाई